हेलो गाइस कैसे हूँ आप सब लोग चलिए आज की वीडियो में हम सिखेंगे स्क्रंची बनाना तो आप हमारे हैंड में देख सकते हैं ब्लू कलर वाली स्क्रंची है तो वह टाइमी स्क्रंची है ना तो हमने सुचा आपको आज लार साइज वाली स्क्रंची ही क्योंने तो हमने क्यां हैं two ribbon को एक साथ से स्टिछ किया है फिर उसको दूसरे स्टिछ करकर क इसो कफ्लिप कर दिया है जै जब हम to online या बाहर आई से परचेस करने जाते ही तो तो इसलिए हमने सुचा आज की वीडियो में हम आपको सिखा ही देते हैं कि स्क्रंचीज कैसे बनाते हैं बस हमने क्या कि उसको स्टिच करकर उसको फ्लिप कर दिया हैं आप अपने चॉइस के एकॉर्डिंग तू डिफरेंट कलर्स भी ले सकते हैं यार हम यह बोलना ही भूल किया हैं बस लास्ट से हम उसको स्टिच कर देंगे ताकि वह लॉक हो जाए और आगे नहीं आए तो हमने उसको स्टिच कर दिया है और उसको लॉक कर दिया है और आगे से हम पुल करकर उसको आगे से निकाल लेंगे अगर आप परल जुइलरी में इंट्रेस्टेड हो तो आप हमारे channel पर जाकर देख सकते हो, हमने अब वहां पर pearl jewelry बनाया है, pearl chain बनाया है, pearl choker बनाया है, and cloth chokers, different types of chokers, earrings, rings, snake rings, pearl rings, different types of rings बनाया है, आप हमारे channel पर एक पड़ जरूर से visit कर लेना, तो हमने क्या किए उसको lock कर दिया है, उसको pull करकर बाहर से, उसको भी हम दोनों तरफ से stitch कर देंगे और उसको layer layer जो form हो ना उसको हम set करके हमारा scrunchy ready हो गया है ध्यान से stitch करना अगर आप small babies हो ना अपने mummies की help ले लेना ठीक है क्योंकि ये needle है फिर आपको hurt लग जाएगी ना यार तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमने वहाँ पर अच्छे से lock कर जाए ताकि वहाँ से rubber band आगे दिखे ना स्कुछ कर लेना है हमारा scrunchy ready हो गया है ये कुछ अधूरा अधूरा से लग रहा था तो हमने सुचा इसको आभी और attractive बना दे हमने बस ribbon को knot बंद कर ही इसको bow बना दिया था क्यूंकि हमारे पास time नहीं था अगर आपके पास time होना आप stitch भी कर सकते हो इसको log भी कर सकते हो ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए अपना बहुत बहुत खयाल रखेगा हमारे चैनल को subscribe कर लेना like button हिट करना बाई